हाउरुफीक्स सैमसंग जे टू एस हैंग एन रिस्टार्ट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा की कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर हैंग और रिस्टार्ट प्रॉब्लम सॉल्फ के से गर सकते हैं यहाँ दोस्तों क्या होते हैं जब हमारे दिवाइस हैंग हो जाते तो वह अपने आप रिस्टार्ट हो जाते हैं तो अगर दोस्तों आपकी जो डिवाइस हैं सैमसंग का वो भी अगर हैंग हो जाते हैंग होने के सॉलिशन में आपको उसको फोलो करें आपका प्रॉब्लेम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप आप उनलाइन पैसा कम आना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेसेज करें तो चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों जो हैंक एंड रिस्टार्ट प कीजिए ठीक है बहुत बड़ा अप्लिकेशन्स आप यूज करते हैं तो उसका डेटा को क्लियर करके यूज कीजिए इससे आपका जो रे में वह खाली होगा ठीक है और कोई भी दोस्तों एप्लिकेशन्स होगा उनको भी डिलेट कर दीजिएगा बेट अप्लिकेशन जैस ठीक है जब इस तो रेच आपका 40-30% हो जाएगा तब आप अपनी मोबाइल सौफ़ेर को अपडेट करेंगे मोबाइल सौफ़ेर अपडेट होने के साथी साथ आपका प्रॉब्लेम सौर्फ हो जाएगा ठीक है तो हैंग और रिस्टार्ट का जो इश्यू है आप इसी तर एक अगर इसके बाद भी प्रॉब्लेम आते हैं तो आपको जाना है जेन्रेगल मैंज्चमेंट रिसेट एंडDN फ्यूरी डेटा रिसेट ठीक है फेक्टुरी डेटा रिसेट पर जाकि आपको डारेक्ली मोबाइल रिसेट कर देना है जैसे हैं रिसेट करोगे आपका प् लिकते बात में नहीं होगा ठीक है तो जो पॉसिबल सोल्यूशन था मैंने आपको वही बताए तो आप भी उसी को फोलो कर लेना उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा थैंक्स वर वाचिंग